आज शनिवार का दिन है जिस दिन अपन इस दरीद्रता से मिलने के लिए पीपल के पेड़ के नीचे आए हैं हिंदु धर्म में ये दिन पीपल के व्रक्ष के लिए पूजनी होगा जो भी शनिवार के दिन पीपल के व्रक्ष की पूजन करेगा दूद चड़ाएगा या मिश्ठान का भोग लगाएगा लच्छमी और नारेन उसके घर में प्रवेश कर जाएगा पुरान की कथा कह रही है कि दुनिया के सारे तीरत नहीं जा सकते पर्थवी के सारी नदियों में इसनान नहीं कर सकते पवीत्र नदियों में आप इसनान नहीं कर सकते या किसी भी तीरत में जाकर एक रात्री भी विश्राम नहीं कर सकते या हमने जिंदगी में कोई दान करा ना करा कोई पुन करा ना करा कोई सतकर्म करा ना करा कोई शास्त्र पढ़ा, ना पढ़ा, कोई शास्त्र सुना, ना सुना, उसके बाद भी श्यू महा पुराण की कथा करती है कि एक दिन में अगर मात्र एक बार भी आप शंकर की शिवालय में प्रवेश कर गए या मंदिर में प्रवेश कर गए तो सारे तीरत, सारी नदिया, सा अरोवर सारी बावडी सारे तलाब सारे कुंड के इसनान का पुन्य दान का पुन्य प्राप्त हो जाता है केवल शिवतत्व को प्राप्त कर लेने शुमहा पुरान की कथा कर रही है कि घर में जो दिया होता है वो दीपक कभी साधरन नहीं होता है उस दीपक के लिए महत बता, उस दीपक का भी बढ़ना में मारा एक बात और बहुत अच्छे से सुनी आगे, साइद आपके जिन्दगी को सवाल, साइद आपके जीवन को सवाल मेरी जीजियों मेरे जीजाओ मेरी बेटियों कभी कभी मुका लगे शंकर भगवान के शिविलिंग के पास में आप बेटे है यहां तक सास्तर कोटा है कि घर में अगर किसी को बहुत तेज बुखार आगए है बहुत तेज बुखार और बच्चा उस बुखार में तप रहा है बहुत तप रहा है तुम जिस दिये में भगवान की आरती उतारते हो जिस दिये से तुम भगवान की पूजन करते हो कभी मुख्का लगा और आप पूजन करने के लिए गाएं कभी पूजन करने के और आपको शंकर भगवान के शिविलिंग के पास में या शंकर भगवान के शिविलिंग के उपर कनेर का गर पीला फूल देखा है ना आप लोगों ना अरे बोलो तो जमके कनेर का यदि पीला फूल शिवलिंग के आसपास में या शंकर भगवान के ऊपर कहीं रखा हुआ विद्धिक जाए विशम परिष्थिती हो बहुत हिम्मत ना हारते हो तभी भगवान अकेले में एकांत में आप पहुंचे उनके पूजन के लिए कनेर का पुष्प वहां रखा हो चाहे वो चाहे वो जलाधारी पर रखा हो चाहे वो शिवलिंग के पास में रखा हो शिवलिंग पर रखा हो उस कनेर के पुष्प को अगर आप पांच जगा का इस परश कराकर अपने हिर्दाई की बात केकर बापिस महादेव को समर्पित कर देते हो तो भी मेरा महादेव तुमारे दुख का निवारण अब पांच इस्थान पहला गनेश जी गनेश जी का जो इस्थान होता है वह जब दूसरा शडानन्द कार्थी तीसरा अशुक सुन्दरी वाला इस्था चोथा जलाधारी जो उपर से बूंद बूंद जल नीचे गिरा रही है जया विशहरा शामली बारी दौतली देव शंकर जी की पांच बेटियों का और पांच वे नंबर का है शंकर भगवानक के जो ऐसे वर्णन किया जाए तृषूल के तीन भाग होता है करें दर्शन आप जोगने यह से सामने तृषू का जो तीन भाग होता है उस तीन भाग का जहाँ जोईं上 होता है जहां मिलता है एक जगहा पर देखो तीन भाग मिले हम नहीं की पांच वह प्रश करा कर श्वी लिंग पर अपनी कामना करकर श्रीशिवाय्य stability बाबारत यश्सिवाएर्ग को समरपित कर देता है हम पीन का ह कहेंगे हम तो कहेंगे अगर ज्यादा दुख है पीन दिन इंतजार करना मेरा बाबा उस दुख को मिटाएगा तीन महीना बहुत दूर करना है दिल से और कई तरह के दीपक का भी विधान बढ़न के अगए यहां तक शास्तर करता है कि घर में अगर किसी को बहुत तेज बुखार हा गया है और बच्चा उस बुखार में तप रहा है बहुत तप रहा है मारा है तुम जिस दिये में भगवान की आरती उतारते हो जिस दिये से तुम भगवान की पूजान करते हो उस दिये की बच्ची को नीचे डाल दीजिए और उस दिये को पानी की बाल्टी में धो दीजिए कौन सी बाल्टी में जिस बाल्टी के पानी से आप बच्चे को इसनान करा स कि एवल भदवान पर से लिजाकर पास में से लिजाकर बाल्टी में थोड़ी दे डाल दो और उस बाल्टी के पानी से उस बच्चे को इसनान करा दीजिए पंदरा से बीस मिनिट आदा घंटा लगे का बच्चे का बड़ी बेचेन दिख रही हो तुम क्या बाते पारवती ज इसका एक भक्त देववरत बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे बेट कर आपका मंत्र जाप कर रहा है मैं आपको जगाना नहीं चाहती थी पर बेल पत्री के ब्रक्ष के नीचे लच्मी जाडू लगाती है सरसती भीना बजाती है इंद्रानी उस बेल पत्री के ब्रक्ष के न भूलता है है तो वह 33 करोड बार गिना जाता है इसा चल्प स Recht होता हुआ डिफ यह निए बार अगर नकPatua नाम लिया जाता है तो वो 33 करोड बार 23 का वूति बार गिना जाता एक मंथर केवल नमस्शीवा ओम है मैं 22 कि इतना सुंदर लिखा older फिर वही वाली बात आगी जो पहले का था मैं का अपने लिए अच्छा वाला जी Carte के लाना अच्छी कंपनी का लाना और जब यग्डे कर ने वेखे पूजन करने वेखे वगवान का तुस्पाट कूजन करवाई पूजा वाले दुकान पे बोलना कि पूझा का भी चहिए तो वो पूजा का समान बेचने वाला भी तक्चतुर था उसने पूजा का ही गी दिया तो इनने पूचा वह या यह घी किते का तो कि 80 रुपे का तुझे 80 रुपे का आधा किलो तो कि पूजा का है आरत की भूमी पर इस मृत्ति लोक में पूरे विश्व में एसे कई घर हैं जिनके घर में गुजारा करने के भी आफ़त है पहने के कपड़े नहीं किसी के यहां पर भोजन नहीं किसी के यहां जमीन नहीं किसी के यहां दुकान नहीं कोई कोई पूरी जि मेरा एक निवेदन है, इस कथा को जितने चत्रपती संभाजी नगर के श्रोता बाही बहन श्रवण कर रहे हैं उनसे निवेदन करूंगा, आप हात का ठेला लगा रहे हो, सबजी का ठेला लगा रहे हो, फल का ठेला लगा रहे हो, धक्के की जिंदगी जी रहे हो, दर्वाज दो जगा पर जल चडाना प्रारام कर दीजिये के यवल तीन महिने एक संकर भगवान के शीविलिंग पर दूसरा बेल पत्री के पेड़ के नीचे ॐ जगा पर जल चडाना तीन महिने लगातफार चालू कर दो बाबा तर अंतिकी सीड़ी पर चड़ाए हमें कोई चमतकार करना नहीं आता और ना हम कोई तंत्र विद्या या मंत्र विद्या जानते हैं ना हमारे पास में बेल है ना हमारे पास में भवूती है हमारे पास में तो केवल शिव का नाम है आप श्री शिवाय नमस तुभ्यम बोलो ओम नमस शिवाय बोलो नमस शिवाय करते करते भगवान शंकर के शिविलिंग पर जल और उसी पात्र में जो जल तुमने शंकर जी को चड़ाया उसमें से बचा हुआ थोड़ा सा जल बेल पत्री के पेड़ के नीचे चड़ाना प्रानम कर दो अलग से बेल पत्री के पेड़ के नीचे चड़ाने के लिए अलग स से लोटा भर के जल जरूवत नहीं पड़ेगी जो तुमने शिवजी को जल चड़ाया जो तुमने देवदी देव महादेव को जल चड़ाया बस उसी पात्र का जल शंकर जी को चड़ाओ उसमें से बचा हुआ थोड़ा सा जल बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे चड़ाना प द्यान दीजेगा जिस बेलपत्री का पोधा तुमारे सिर का और ये दोनों हाथ उपर कर लो अपन खड़े हुए और खड़े होकर दोनों हाथ उपर करें इतना बड़ा बेलपत्री का पोधा है उस बेलपत्री के पोधे की पत्ती को कभी तोड़ कर शंकर जी को नहीं चड उंचा कर लेना इतना बड़ा पोधा है उस पोधे की पत्ती बेलपत्री को तोड़ कर संकर भगवान को कभी नहीं चड़ाना संकर भगवान को उस बेलपत्री को उस ब्रक्ष की पत्ती को तोड़ना चाहिए जो ब्रक्ष तुमारे हाथ से थोड़ा सा उंचा हो, जिसके लिए तुमें हाथ और उंचा करना पड़ रहा हो, जैसे एक बच्चा अपनी मा की गोद में बेठने के लिए दोनों हाथों से उचकता है, आवाज लगाता है, आवाज लगाता है, हाथ उपर करता है, तो मा उस बच्चे को गोदी में ले लेती है उसी तरह उस बैल पत्री के ब्रक्ष की पत्ती तोड़ना चाहिए जिसने थोड़ी उन्नती कर ली हो जो तोड़ा उंचा हो गया हो तुम तुम उसको पाने का प्रयास करो तो भगवान भी तुम्हे अपनी गोधी में ले ले एसे ब्रक्ष की पत्ती तो अब तुम छोटा सपोधा बिल्कुल जरा सपोधा उसी की पत्ती तोड़कर महादेव को चड़ा होगे ये स्रिष्टता नहीं है यदि बेलपत्री का पेड़ आपके यहां है और मान लोग कई लोग बेलपत्री गमले में लगाते हैं या चट के उपर लगा देते हैं बेलपत्री का ब्रक्ष जो होना चाहिए वो घर के ठीक पीछे के पात्ती पीछे के पात्ती या पिल पत्री का पर पिछह नहीं है तो आप अपने घर से जब बाहर निकलते हैं तो राइट ईंड की और बिल पत्री का पिज़ो ना चाई दो но अब जब नहीं हिए और के वह सुकह अनुभाव करैं यदि घर से निकल ते समय बिलगत्री का पेड लिफ्त में अगर आता है आप संख से निकल रहे वह पटिके गाने यदि लेफ्ट लाइट भाग का मेल पत्र सुख का पत्र का व्रप्च घर में लगाओ तो घर के पीछे के हिस्से में लगाओ और ऐसी जगा नहीं लगाना कि जहां पर बेल पत्र में गंदा पानी जाए या कोई गंदी वस्कोश के नीचे पानी तेतीस करोड अबर पत्रि के पेड़ के नीजे सोम्बार के दिन गोई रविवार के दिन कोई मंगल वार कोई गुरुभार कोई शुक्रवार कोई संदीवार के दिन नीचे को atom 33 लोगे अगगर अंगो ई强 क weighs उत अंकर पर अगर जड़ी हुई तो बाप मेंस संथार अंगर ये ज़िव किसी व्यक्ति से कोई काम करवाना है, वो काम नहीं कर रहा है, कोई लागे नहीं बढ़ रही है, कोई कारे अटक रहा है, या फिर कहीं रुपिया पैसा अटक गया हो, नहीं निकल रहा हो, तो एक जल के पात्र में, जल भरकर, पांच बेल पत्री शिव जी को समख्वित है कुंदक 1 महादयों का नाम लेकर सफेद पुश्पत बेल पत्री की ऊपर जो शिव जीव चड़ाई है उस पर समर्पित करकर जल जो लेकर गयं हो अपनी उस आम ना को करकर की मेरा ये कारे अटक राए ये कारे नहीं हो रहा कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर धीरे धीरे जल की धार चड़ाई और एक बात हमेंसा याद रखना फिर निवेदन कर रहे हैं अच्छे से समझ लेना संकर जी पर जब जल चड़ता है शिवजी का जब अभी एक होता है शंकर जी पर जब जल चड़ाया जाता है बूत चड़ाओ जल चड़ाओ कुछ भी चड़ाओ पर एक बात का इसमन अपने जीवन में होना कि इत्ते ऊपर से मत चड़ाना कि जल चड़े और छीटे आपके उपर है बहुत ध्यान दीजेगा हां तो यहां तक वर् फिस दह जहें कि शिवजीख का जहां से जल भेकर जा रहा हो चड़ा हुआ जर ज़हां से ऴेकर जा एक हरा तक नहीं पूरे चिट कहोंट चड़ाओं स्पर उत्तपर पर तरने तीस श्रीब पर आतरृसरों कि नहीं ने उसका तो वहन को अगर जल चड़ाओ दूद चड़ तो अगर जैसे एक सरल भासा में समझ दो और अच्छे से कि जैसे ये ये शिविलिंग है शंकर जी का ये ये शिविलिंग है और आप जल चड़ा रहे हो तो इतनी उपर से छोड़ोगे तो पानी का चीटा तो अपने उपर आएगा पर वही जल वही दूद वही सामगरी आप शिविलिंग से थोड़ी सी दूरी बनाकर अगर आप समरपित करेंगे तो बाबा उसको सिकार भी करता है और आणंध की अनुभूती भी होती है कारे में सिध्धता भी आती है कारे में उसकी सिध्धता भी कि